नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा घेराव करने जा रहे आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो को पुलिस ने रोका। स्थानीय और नियोजन नीति की मांग को लेकर Jharkhand विधानसभा का घेराव करने जा रहे आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो समेत पार्टी कार्यकर्ताओं को पुलिस ने रोका है। पुलिस ने Ranchi के दलादिली चौक के पास आजसू सुप्रीमो को रोका है। इस दौरान पुलिस अधिकारियों के साथ आजसू कार्यकर्ताओं की नोकाझोंकी भी हुई। वहीं तुपुदाना रिंग रोड के पास भी आजसू कार्यकर्ताओं को पुलिस ने रोका तथा सभी को हिरासत में लेकर तुपुदाना ओपी लाया गया। बता दें कि स्थानीय एवं नियोजन नीति समेत अन्य मांगों को लेकर आजसू समेत कई संगठनों ने सोमवार को Jharkhand विधानसभा घेराव का ऐलान किया था। Ranchi समेत सात जिलों में खुले स्कूल, लेकिन परीक्षाएं होंगी ऑनलाइन। Jharkhand के सात जिलों Ranchi, पूर्वी सिंहभूम, देवघर, चतरा, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां एवं बोकारो में कक्षा एक से आठ तक के बच्चों के लिए सोमवार से स्कूल खुल गए। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने दिशा निर्देश जारी कर दिया है। विद्यालयों में कक्षा का संचालन तो होगा, लेकिन आठवीं कक्षा तक के लिए इकतीस मार्च तक होने वाली ऑफलाइन परीक्षा पर रोक है। आपको बता दें कि कोरोना संक्रमण के कारण करीब दो वर्षों के बाद पहली कक्षा से ऊपर के स्कूल खुल रहे हैं। कोरोना संक्रमण के कारण Jharkhand में 17 मार्च 2020 से विद्यालय में कक्षा संचालन बंद था। Jharkhand में पाँच लीटर से ज़्यादा शराब रखी तो होगी कार्रवाई। मद्य निषेध व शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कहा है कि राज्य में एक नया कानून लागू होने जा रहा है, जिसमें किसी के पास एक साथ पाँच लीटर से अधिक शराब पाए जाने पर अवैध माना जाएगा और गैर जमानतीय धाराओं के तहत प्राथमिकी होगी। नई शराब नीति में छत्तीसगढ़ का कंसल्टेट बहाल किया गया है। हमारा राजस्व कैसे बढ़े, इस पर ध्यान दिया जा रहा है। राज्य में पहले 25 स्टोर थे, अब केवल पाँच स्टोर होंगे। वहीं अवैध शराब की बिक्री हर हाल में रोकी जाएगी। कर्नल और कमांडेंट के पद से सम्मानित हुई डॉक्टर सोनाझरिया मिंज। राष्ट्रीय महिला दिवस के पूर्व संध्या पर Ranchi के राजभवन में राज्यपाल सह कुलाधिपति रमेश बैस द्वारा सिद्धू कान्हू मुर्मू विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर डॉक्टर सोनाझरिया मिंज को कर्नल और कमांडेंट के पद से सम्मानित किया गया। यह एसकेएमयू और सभी एनसीसी कैडेटों के लिए गर्व का क्षण था। पूरे देश के पैमाने पर देखें तो डॉक्टर सोनाझरिया मिंज यह सम्मान पाने वाली ग्यारहवीं कुलपति है और Jharkhand के दो कुलपति में से एक है।
स्थानीय नीति को लेकर बाबूलाल मरांडी का सरकार पर निशाना। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने Hemant सरकार पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि भाषा विवाद को लेकर सरकार समाज में लोगों को आपस में लड़वाने का काम कर रही है। सच तो यह है कि सरकार अपनी नाकामी छिपाने के लिए ये हथकंडा अपना रही है। उन्होंने कहा कि हमने बार बार भाषा को लेकर नीति बनाने की मांग की, लेकिन किस नीति के तहत सरकार कौन कौन सी भाषा को अधिसूचित करती है और किस नीति के तहत इसे हटाया जाता है, समझ से परे है। श्री मरांडी धनबाद के सिंदरी स्थित साई मंदिर में तनेजा साई आश्रम का उद्घाटन करने पहुँचे थे। पिछली सरकार की स्थानीय नीति को Hemant ने बिगाड़ा। स्थानीय नीति पर श्री मरांडी ने कहा कि भाजपा को जब जब अवसर मिला है उसने इस पर निर्णय लिया है। Jharkhand में पहली सरकार के मुख्यमंत्री के रूप में हमने बिहार सरकार के उन्नीस सौ बयासी को स्थानीय नीति का आधार बनाया और उसी के आधार पर Jharkhand में 2016 तक कई नियुक्तियाँ हुई। शिक्षक समेत प्रोफेसर, बीडीओ, दरोगा, सिपाही आदि की नियुक्तियाँ हुई। वहीं 2014 में जब रघुवर दास मुख्यमंत्री हुए तो उन्होंने उन्नीस सौ पचासी को स्थानीय नीति के लिए कट ऑफ अपडेट घोषित किया, लेकिन आज Hemant सरकार पिछली सरकार के स्थानीय नीति को बिगाड़ दिया है। उन्होंने कहा कि Hemant Soren विधानसभा में स्थानीय नीति पर अध्ययन करने की बात कहते हैं, बाहर में उनके लोग स्थानीय नीति के लिए उन्नीस सौ बत्तीस की मांग कर रहे हैं। स्थानीय नीति को लेकर Hemant सरकार कंफ्यूज है और अपनी नाकामी को छिपाने के लिए इस विवाद को केंद्र बना दिया है। उन्होंने कहा कि Hemant सरकार ने दो वर्षों में कुछ भी नहीं किया, इस सरकार की कोई भी उपलब्धि नहीं है। एनटीपीसी के खिलाफ चल रहा आंदोलन चतरा में हुआ उग्र। चतरा जिला अंतर्गत टंडवा में पिछले तेरह माह से एनटीपीसी के खिलाफ चल रहा आंदोलन सोमवार को आक्रामक हो गया। एनटीपीसी का बाहरी क्षेत्र दो घंटे के लिए रण क्षेत्र में बदल गया। इस दौरान आंदोलनकारी और पुलिस के बीच जमकर झड़प भी हुई। दोनों तरफ से घंटों पथराव हुआ। पुलिस ने भी जमकर लाठियां भाजी और आँसू गैस छोड़े। इस दौरान दो दर्जन से अधिक वाहनों में आग लगाई गई। बताया गया कि एनटीपीसी निर्माण में इस्तेमाल के लिए कुछ रासायनिक द्रव से भरा टैंकर सोमवार को आया था, जिसे बंदी के कारण आंदोलनकारी इस टैंकर को प्लांट के अंदर जाने से रोक दिया। गुमला एसपी और डीएसपी आपस में उलझे, हाई वोल्टेज ड्रामा। गुमला के पुलिस अधीक्षक डॉक्टर एहतेशाम वकारिब और मुख्यालय डीएसपी प्राण रंजन रविवार की अर्धरात्रि को लॉ एंड ऑर्डर को लेकर आपस में उलझ गए। मामला इतना बढ़ गया कि दोनों ने एक दूसरे को देख लेने की धमकी दी। डीएसपी रात को एसपी के आवास पहुँच गए, आवास में हंगामा किया। डीएसपी ने अपना कपड़ा खोलकर फेंक दिए। हल्की झड़प की भी सूचना है। एसपी आवास में डीएसपी गिरकर घायल हो गए। मामले को बढ़ते देख दूसरे पुलिस अधिकारियों ने हस्तक्षेप कर मामला को किसी प्रकार शांत कराया।
दूध बिक्री पर Jharkhand सरकार किसानों को देगी प्रोत्साहन राशि। राज्य सरकार किसानों व पशुपालकों को दूध बिक्री पर प्रति लीटर दो रुपये प्रोत्साहन राशि प्रदान करेगी। वर्तमान में प्रति लीटर एक रुपये की प्रोत्साहन राशि दी जाती है। कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल ने विभाग के अनुदान मांगों पर लाए गए कटौती प्रस्ताव पर चर्चा के बाद राज्य सरकार को जवाब के क्रम में यह जानकारी दी। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार अंठावन लाख किसानों, पशुपालकों को बिरसा किसान के रूप में यूनिक आईडी देगी। उन्होंने पिछली सरकार में फसल बीमा योजना में कंपनियों को गलत ढंग से लाभ दिलाने का आरोप लगाते हुए कहा कि समीक्षा में यह बात सामने आने के बाद राज्य सरकार ने योजना बंद करने का निर्णय लिया। उन्होंने कहा कि तीन सालों में पाँच सौ पैंसठ करोड़ रुपए प्रीमियम के रूप में भरे गए। Jharkhand में कोरोना के 16 नए केस मिले हैं, जबकि 31 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या 236 है। भारत में 2535 नए केस मिले, जबकि पचपन सौ छियालीस मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या उनचास हज़ार नौ सौ छिहत्तर है। विधानसभा में हेलमेट पहनकर बोले सुदेश महतो, हुजूर इतनी पुलिस क्यों है सड़कों पर? आजसू पार्टी समेत अन्य सामाजिक संगठनों के सोमवार को विधानसभा घेराव और राजधानी में प्रदर्शन को देखते हुए सख्त सुरक्षा व्यवस्था पर विधायकों ने विधानसभा में सवाल उठाए। हेलमेट पहनकर विधानसभा परिसर पहुँचे आजसू पार्टी के अध्यक्ष सुदेश महतो ने स्पीकर से पूछा कि हुजूर आखिरकार इतनी पुलिस रोड पर क्यों खड़ी है, इसकी क्या वजह है? मुझे हेलमेट पहनकर आना पड़ा। हर चौक चौराहे पर बैरिकेडिंग हो रही है, यह चल क्या रहा है हुजूर? क्या जनता सरकार से अपनी मांग के समर्थन में प्रदर्शन भी नहीं कर सकती? बता दें, स्पीकर ने कहा कि मुझे नहीं मालूम है कि क्यों सड़क पर इतनी पुलिस है, मैं पता करता हूं। इसके बाद सदन में हंगामे शुरू हो गया। प्रवासी लोगों के लिए पुनर्वास आयोग का होगा गठन। मुख्यमंत्री hemant Soren ने सदन को आश्वासन दिलाया है कि राज्य में विस्थापन को लेकर पुनर्वास आयोग का गठन जल्द किया जाएगा। मुख्यमंत्री प्रश्नकाल में आजसू विधायक सुदेश महतो द्वारा विस्थापन का मामला उठाए जाने के क्रम में मुख्यमंत्री ने यह भरोसा दिलाया। मुख्यमंत्री ने स्वीकारा है कि राज्य में विस्थापन एक गंभीर समस्या है। Jharkhand वर्षों से विस्थापन की समस्या झेल रहा है। खनन कार्य वर्षों से चल रहा है, लेकिन केंद्र सरकार से राज्य सरकार को मुआवजा नहीं मिल रहा है। ओबीसी आरक्षण पर बोले मुख्यमंत्री, अध्ययन कर निर्णय लेने का आश्वासन। ओबीसी का आरक्षण बढ़ाए जाने की विपक्ष की मांग पर मुख्यमंत्री hemant Soren ने प्रावधानों का अध्ययन कर विधिपूर्वक निर्णय लेने का भरोसा सदन को दिलाया। मुख्यमंत्री प्रश्नकाल के दौरान सोमवार को आजसू विधायक लंबोदर महतो के सवाल पर उन्होंने विपक्ष की चुटकी ली।
कहा, लगता है विपक्ष ने पूरी राजनीतिक भूमिका तैयार कर ली है। मुख्यमंत्री प्रश्नकाल के दौरान आजसू विधायक लंबोदर महतो ने राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग का हवाला देते हुए कहा कि आयोग ने ओबीसी आरक्षण को चौदह प्रतिशत से बढ़ाकर छत्तीस प्रतिशत करने की अनुशंसा की है। Jharkhand में प्राथमिक शिक्षकों की बहाली जल्द। मुख्यमंत्री hemant Soren के नेतृत्व वाली Jharkhand सरकार आने वाले दिनों में बड़े पैमाने पर प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति करने जा रही है। इसमें शिक्षक पात्रता परीक्षा पास कर चुके बावन हजार युवाओं को मौका मिलेगा। सरकार ने इसके लिए नियमावली तैयार कर ली है। बहाली की राह में आने वाली तमाम अड़चनें भी दूर कर ली गई है। राज्य सरकार के अनुसार कुल छब्बीस हजार रिक्त पदों पर बहाली होने वाली है, यानी बावन हजार जे टेट पास युवाओं में से छब्बीस हजार युवा प्राथमिक शिक्षक बन जाएंगे। हजारीबाग के कांसा पीतल उत्पाद को मिला श्रेष्ठता का प्रमाण पत्र। Jharkhand के हजारीबाग में अपनी बेजोड़ निर्माण कला के लिए देश भर में प्रसिद्ध विष्णुगढ़ के कांसा पीतल उत्पाद को श्रेष्ठता का प्रमाण पत्र मिला है। विष्णुगढ़ के अंचल जामों में बिना जोड़ का कांसा व पीतल के बर्तनों का निर्माण किया जाता है। Jharkhand में इसके अलावा कहीं और इस तरह के निर्माण नहीं होते हैं। इस कला को संरक्षित तथा इसके विकास को लेकर कार्य रही संस्था ग्राम विकास मंच के संयोजक सुदामा सिंह को Ranchi में समारोह का आयोजन कर संरक्षण और संवर्धन के लिए नाबार्ड के केंद्रीय अध्यक्ष डॉक्टर जी आर चिंतला से सम्मानित करते हुए श्रेष्ठ उत्पादन का प्रमाण पत्र दिया है। सातवीं जेपीएससी की मुख्य परीक्षा पर रोक से हाई कोर्ट का इनकार। सातवीं जेपीएससी की मुख्य परीक्षा पर रोक लगाने से Jharkhand High court ने इनकार कर दिया है। अदालत ने इस मामले पर विस्तृत सुनवाई के लिए 28 मार्च की तिथि निर्धारित की है। इस संबंध में पूर्णिमा कुमारी मिश्रा ने याचिका दायर की है। याचिका में कहा गया है कि कई ओएमआर सीट में केंद्र निरीक्षक का हस्ताक्षर भी नहीं है, इससे गड़बड़ी की आशंका है। इस पर जेपीएससी के अधिवक्ता संजय और प्रिंस कुमार सिंह ने अदालत को बताया कि इस बार नए नियम के तहत परीक्षा ली गई है। इसमें परीक्षार्थियों को ओएमआर सीट की कार्बन कॉपी दी गई। इसके अलावा परीक्षा केंद्र पर एक एक उपस्थिति पंजिका बनाई गई थी, जिसमें केंद्र निरीक्षक सहित अभ्यर्थियों का हस्ताक्षर है, इसलिए इसमें गड़बड़ी की कोई आशंका नहीं है। सिपाही चालक परीक्षा रद्द करने के खिलाफ हाई कोर्ट में याचिका दायर। Jharkhand कारा विभाग चालक सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा रद्द करने के आदेश को हाई कोर्ट में चुनौती दी गई है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की ओर से जारी नई नियुक्ति प्रक्रिया को भी गलत बताया है।
इस संबंध में श्यामलाल राठौर एवं अन्य ने अपने अधिवक्ता मनोज टंडन के माध्यम से याचिका दायर की है। याचिका में कहा गया है कि Jharkhand राज्य कर्मचारी चयन आयोग की ओर से चालक सिपाही के पद पर छियासी पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू की गई थी। 20 जनवरी 2019 को परीक्षा भी ली गई थी। इसमें सफल अभ्यर्थियों का मेडिकल कराया गया। ड्राइविंग टेस्ट के बाद मेरिट लिस्ट भी तैयार की गई। जब नियुक्ति पत्र देने की बारी आई तो परीक्षा को ही रद्द कर दिया गया। कर्मचारी संघ ने अधीक्षण अभियंता पर कार्रवाई की मांग की। Jharkhand राज्य अराजपत्रित कर्मचारी महासंघ ने मुख्यमंत्री hemant Soren से पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के मेदिनीनगर अंचल के अधीक्षण अभियंता पर कार्रवाई की मांग की है। महासंघ के प्रदेश महामंत्री सुनील शाह ने कहा कि अधीक्षण अभियंता अपनी मनमानी कर रहे हैं। उन्होंने सरकार के नियमों के विरुद्ध स्थानांतरण उच्च वर्गीय लिपिक सह महासंघ के पदाधिकारी आनंद कुमार का स्थानांतरण किया है। Jharkhand में 100 करोड़ की लागत से होगी जैविक खेती। देश में जैविक खेती पर इन दिनों काफ़ी जोर दिया जा रहा है। इस पद्धति से होने वाली खेती से मानव के स्वास्थ्य बेहतर होने के साथ साथ पर्यावरण को भी अनेक लाभ हैं। वहीं रासायनिक खेती से पर्यावरण के साथ साथ मानव के स्वास्थ्य पर भी प्रतिकूल असर पड़ रहा है। Jharkhand सरकार भी राज्य के अंदर जैविक खेती को बढ़ावा देने को कृत संकल्पित है। सरकार के कृषि मंत्री ने Jharkhand विधानसभा में इस आशय का जवाब दिया। विधानसभा में भाजपा के विधायक विरंची नारायण के एक सवाल पर कृषि मंत्री बादल ने यह जवाब दिया है। मिड डे मील के लिए केंद्र से पैसा नहीं मांग सकती Jharkhand सरकार। Jharkhand में राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण ने वित्तीय वर्ष 2021-22 की मिड डे मील योजना की राशि अब तक खर्च नहीं की है। अब अगले वित्तीय वर्ष के लिए राशि की मांग कैसे करे सरकार, इस असमंजस में है। राज्य सरकार कुकिंग कॉस्ट की राशि से फूड पैकेट तैयार कर देने के लिए फिलहाल टेंडर की प्रक्रिया भी शुरू की है। कोविड की वजह से 17 मार्च 2020 से स्कूलों में मध्याह्न भोजन योजना बंद थी। महिला दिवस पर मुख्यमंत्री के हाथों सम्मानित होगी रंजीता देवी। तोरपा बांस टोली की आंगनवाड़ी सेविका रंजीता देवी को पोषण अभियान और कोविड के दौरान उत्कृष्ट कार्य करने के लिए मुख्यमंत्री hemant Soren मंगलवार को सम्मानित करेंगे। रंजीता देवी के अलावा मुरहू प्रखंड के हेसेल गांव की आंगनवाड़ी सेविका सुमन को भी मुख्यमंत्री द्वारा सम्मानित किया जाएगा। पुरस्कार के लिए जिले की इन दोनों आंगनवाड़ी सेविकाओं का चयन किया गया है। लोहरदगा में शादी देख घर लौट रही नाबालिग से छह युवकों ने किया गैंगरेप। लोहरदगा जिले के भंडरा थाना क्षेत्र में नाबालिग लड़की से सामूहिक दुष्कर्म का मामला प्रकाश में आया है। सामूहिक दुष्कर्म के मामले में भंडरा पुलिस द्वारा छह लोगों के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज की गई। पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफ्तार भी कर लिया है। घटना में शामिल एक आरोपी फरार बताया जा रहा है।
मामले की जांच अधिकारी एसआई सावित्री कच्छप ने बताया कि घटना रविवार देर रात की है। मामला सोमवार को दर्ज किया गया। उन्होंने बताया कि पीड़िता की मेडिकल जांच करवा कर बयान दर्ज करा लिया गया है। पांच आरोपियों को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.